नमस्कार, मैं हूं शमसुल एबी और आप देख रहे हैं NAH। हम आज आकर उपस्थित हुए हैं Hadingma constituency में और ये है Mabao Village और ये सोंटिला से बिल्कुल लगा हुआ ये गांव है। और जिस तरीके से डिजास्टर हुआ था डिमा हासाओ में 13, 14, 15, 16, उस समय इसी महीने का, उस समय ये गांव भी पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है। यहाँ पे काफ़ी ऐसे घर है, काफ़ी ऐसे बगान है जो आज यहाँ पे नहीं है। रास्ता जो ये बनाया गया था सरकार की तरफ से, वो रास्ता अभी टूट कर कम से कम 6-7 फीट का डिफरेंस हो गया, 6-7 फीट नीचे चला गया है रास्ता और काफ़ी सारा घर यहाँ पे टूटा। हम आपको बताएं कि NH का टीम ही पहला ऐसा टीम है जो आज आकर यहाँ उपस्थित हुए, क्योंकि आप लोगों को पता है कि यहाँ रास्ता नहीं है। हम काफ़ी दूर पैदल आए हैं, JCB में आए हैं और उसके बाद आकर हम यहाँ पे पहुँचे हैं। किसी ने हमें थोड़ा सा रास्ते में लिफ्ट भी दिया तो हम स्कूटी में भी आए हैं किसी के और आकर यहाँ उपस्थित हुए हैं। और मबा, Mabao गांव में आने वाले पहले NH का टीम हम हैं और हम आप लोगों को दिखाएंगे ग्राउंड जीरो और सुनाएंगे कि यहाँ का जीबी हमारे साथ है, गांव बूढ़ा जिसे हम कहते हैं, उनका क्या कहना है। दादा, क्या कहना है आपको, जो पूरा जो ये इंसिडेंस हुआ है, थोड़ा बताइए, आपका गांव में कितना लॉस हुआ, कैसे कैसे क्या क्या हुआ?
हाँ, बाकी तो लगभग ऐसा रास्ता और घर भी हमें देखा या हम लोग के सामने, सार लोग के सामने घर भी मोर काफ़ी से चार पाँच छः सात घर तो ऐसे डैमेज हो गया। अभी हम लोग भी रहने का जगह भी नहीं है, इसलिए कोई कोई तो आ, कोई किसी के घर में ऐसे सेव करके बैठा रहा और हम भी अभी चर्च ऑफिस में हम भी बैठा है, बहुत तकलीफ से बैठा है। और हम लोग को इधर रास्ता भी सब खराब हो गया, आ, तो फिर बनाने के लिए आ, हम लोग का सरकार तरफ से कुछ मदद देने के लिए हम भी मांगता रहा है।
अच्छा, एक बात बताइए कि बागान हम देखा, बहुत ज़्यादा बागान, गमारी का बागान है, कोई सुपारी का बागान है, खराब हुआ तामुल का।
आ, थमुल घास और गमारी भी बहुत लॉस हो गया। बागान भी इतना बड़ा बड़ा बागान बनाया था तो भी सब खराब हो गया, सब स्लिप होके।
तो ठीक है, हम, अ, जीबी साहब से और भी आगे बात करेंगे, लेकिन पहले आप ये दृश्य देखिए कि यहाँ जो Mabao जो गांव है उसमें क्या-क्या बर्बाद हुआ है।
तो चलिए, आपने देखा ये सारा दृश्य, हम आपको एक बार फिर से बताते हैं। जीबी साहब के पास फिर जाएंगे। जीबी साहब, ये बताइए कि अभी आप आप लोगों को कुछ हेल्प मिला है कि नहीं मिला है?
अभी तो काफ़ी हम लोग को इधर से थोड़ा तो मिला रहा है, एनजीओ तरफ से भी और डीसी के तरफ से भी अभी रिलीफ तो मिला मिला है। कल परसों भी रिलीफ भी बुकारा नो फायदा से लेके आया रहा, कल में भी लेके आया, आज में भी कोई कोई तो लेके आया। आ, सरकार तरफ से भी और एनजीओ तरफ से भी कुछ तो मिल के हम लोग भी खाता है अभी तो।
तो चलिए, ये बात मानना होगा कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और एनसी ऑटोनॉमस काउंसिल की तरफ से बोलिए या तो जो एन जी है उन लोगों ने काफ़ी कोशिश किया है कि गांव-गांव तक कम से कम रिलीफ पहुंचाना। आप लोगों को पता है कि काफ़ी ऐसे दूर दराज के गांव है जहां पे लोग पहुंच नहीं पाए, तो वहां एयर से भी वहाँ पे ड्रॉप किया गया है, हेलीकॉप्टर से, चॉपर से वहाँ पे जो खाना है वो पहुँचाया गया है, डीजल पेट्रोल पहुँचाया गया। तो इसी तरह Mabao गांव में भी एटलीस्ट कुछ तो इन लोगों को रिलीफ मिला है। लेकिन आगे देखना होगा कि ये जो गांव का पूरा हालत है इसको रेस्टोरेशन में कितना टाइम लगता है और सरकार की तरफ से कितना मदद मिलता है ये Hadingma constituency के लोगों के, क्योंकि ये जो गांव का हालत आपको हम दिखा रहे हैं, ये गांव का जो हालत आपने देखा, ये गांव का हालत ऐसा है कि अभी काफ़ी ऐसे घर है जो काफ़ी जगह हमने आपको बताया था कि मोलहोई के नीचे, Haflong के मोलहोई के नीचे जो गिलगाल एरिया हो, एनडी राजी हो, मोलहोई का कुछ कुछ और भी एरिया हो, माधवटीला एरिया हो, इस तरीके का ये एरिया भी ऐसा दिख रहा है कि यहाँ पे फिर से दोबारा घर बनना नामुमकिन है। हम एक बार फिर जीबी साहब के पास जाएंगे। जीबी साहब, आपको क्या लगता है कि ये जो घर जो टूटा है यहाँ पे फिर घर बनेगा क्या?
एक घर तो हमने एक घर तो बनाने को तो आसरा नहीं है सर, बनाने के लिए थोड़ा मुश्किल होगा। इनका रास्ता आ, माटी तो इतना स्लिप है, यहाँ पे तो हम लोग बनाने को नहीं सकेगा, नहीं क्या दूसरा फिर बनाने लगेगा सर।
अच्छा, यहाँ पे घर और नहीं बनेगा। लेकिन एक बात बताइए, पहले बार ऐसा हुआ है Mabao गांव में कि पहले भी कभी हुआ ऐसा?
पहला तो हम लोग ऐसे इधर आने के बाद में तो ऐसे तो हम लोग नहीं देखा सर, कभी तो नहीं देखा, आज पहला हम देखा रहा ऐसा घटना तो।
तो चलिए, जीबी साहब का ये कहना है कि जब से वो लोग यहाँ पे आए हैं इस गांव में तब से कम से कम इस तरीके का घटना यहाँ पे नहीं हुआ है। हालांकि अलग-अलग जगह पे डिमा हासाओ में इस तरीके का लैंडस्लाइड काफ़ी ज़्यादा हुआ है। आप 98 बोलिए, 2012 बोलिए, 15 बोलिए, इस तरीके का हुआ है। लेकिन यहाँ पे Mabao गांव में ये पहली बार ये घटना है और इतना भयानक ये घटना है कि अभी काफ़ी लोग जो है वो लोग बेघर हो गए हैं। तो इसी तरह NAH आप लोग देखते रहिए, क्योंकि हम ही हैं जो आपको हमेशा अपडेटेड और ग्राउंड रिपोर्ट देते रहेंगे। और हम आगे भी जाएंगे, कोशिश करेंगे आप लोगों को और भी जो कौन कौन सा एरिया अफेक्टेड है कौन कौन सा गांव को अभी मदद मिला है कि नहीं मिला है, वो सारा हम आप लोगों तक पहुंचाएंगे। तो इसी तरह देखते रहे NAH और हमें लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।